anda Kari आपने तो लाखों बार बनाए होंगे, लेकिन इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो सबका दिल जीत जाएंगे। तो चलिए बिना बात स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था एक टोप में सबसे पहले, और ये मैंने आठ से नौ उबले अंडे लिए हैं। और यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के आलू काट लिए हैं, ये कच्चे आलू हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले अंडे को डाल दूँगी तेल में, उसके बाद इसमें आलू डाल दूँगी। दोनों को मिक्स करके हम थोड़ा पका लेंगे इसे। और अंडों को हमें फ्राई करना है, साथ-साथ में आलू को भी हम फ्राई करेंगे। अब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी ऐड कर दी है, दो बड़े चम्मच गरम मसाला इसमें ऐड कर दिया है हमने। और लास्ट में मैं ये पैकेट वाले मसाले आते हैं ना अंडा कढ़ी के, वो मैं आप कोई भी ब्रांड के ले सकते हैं गरम मसाला, तो उसे मैंने थोड़ा सा इसमें एक चम्मच तक मिला दिया है। अब यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखा है। थोड़ा इसी तरह पका लेंगे हम तीन से चार मिनट तक लगभग। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे अब। अब फिर से मिक्स करके दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। तो हमारा यहाँ पे हो चुका था। अब मैं इन्हें सारा निकाल लूँगी इसमें। अब हम इसी में इसे बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसी में थोड़ा और तेल ऐड कर दिया है, ये राई का तेल है, इसमें मैं बनाऊंगी। तो मैंने सबसे पहले खड़े मसाले का तड़का लगाया है इसमें, तेज़ पत्ता, लौंग, जीरा। अब यहाँ पे मैंने तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, उसे डाल दिए हैं। अब मैंने यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्च कटी थी, उसको भी डाल दिए हैं। प्याज हमारा थोड़ा सा पक जाए, हमने इसे एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लिया था। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने ये अदरक, लहसुन और धनिया का पेस्ट बना लिया था, उसे डाल दिया है। इसमें मैंने सिर्फ अदरक, लहसुन और धनिया ही पीसा है, बाकी कुछ नहीं। अगर आपने ये मिला दिया ना तो आपका सालन और अच्छा बनेगा, बहुत ही टेस्टी। तो इसे स्किप बिल्कुल मत करिएगा। अब मैंने यहाँ पे दो से तीन टमाटर ले लिए हैं छोटे-छोटे, उसे काट लिए थे, इन्हें भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे हमारा टमाटर जल्दी गल जाए तो उसके लिए मैंने यहाँ पे आधा चम्मच तक नमक डाल दिया है इसमें, इससे टमाटर हमारे जल्दी गल जाएंगे।
डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा हमारा टमाटर गल जाएगा तब हम इसमें फिर से मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा गल चुका है, मैंने डेढ़ मिनट तक इसे हाई फ्लेम पे पका लिया था। अब मैं इसमें तीन चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, आप अपने हिसाब से लाल मिर्च पाउडर डालिएगा, मतलब तीखा हो ज़्यादा कम पसंद हो इस हिसाब से। डाल के इन्हें मैं एक मिनट तक और पका लूँगी ताकि ये मसाला हमारा जो डाला है अभी पक जाए। उसके बाद देखिए हमारा यहाँ पे हो चुका था। अब मैंने ये जो अंडा फ्राई किया था मसाले के साथ, ये मैंने सारा इसमें डाल दिया है और इसमें मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी पूरा। तो यहाँ पे हमारा मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं धनिया के पत्ते डाल दूँगी बारीक कटे हुए। आप इसमें पुदीना भी डाल सकते हैं, लेकिन ये मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से बनाना बता रही हूँ और बहुत ही स्पाइसी बनेगा आपका। आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे मैं मिक्स कर ले रही हूँ। अब मैं इसमें मिलाऊँगी एक ग्लास पानी। यहाँ पे मैं पानी डाल दी थी। अब यहाँ पे मैं आधा कटोरी दही ली हूँ, इसे भी डाल दूँगी। ध्यान रखिए अगर आप दही डाल रहे हैं तो गैस का फ्लेम बंद कर दें या तो एकदम स्लो रखिए, नहीं तो ये फट सकते हैं। तो इसलिए मैंने एकदम स्लो कर दिया था गैस का फ्लेम। फिर मैंने इसमें पानी डालने के बाद एक मिनट तक पकाया, उसके बाद दही डाल दिया है। अब यहाँ पे जब हमारा उबलने लगेगा तो मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक मैंने एक चम्मच तक डाला है, एक छोटी चम्मच तक डाल के मिक्स कर दिया है। अब मैं इसे ढक दूँगी और पकाऊँगी। लगभग बारह मिनट तक मैंने इसे पका लिया था, हमारा आलू जब तक पक जाए तब तक। तो ये देखिए तैयार है हमारा, बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही टेस्टी बना है। आप ये देख के पता लगा सकते हैं। तो आप जब anda Kari बनाएंगे तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इतनी टेस्टी रेसिपी बनाई है तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा। So thank you so much.